जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, हम लोग कर रहे हैं R O R O U P P C S और civil services की तैयारी के लिए worldgeography. इसका एक लेक्चर मतलब एक पूरा कंप्लीट कॉन्टिनेंट एशिया का मैं करा चुका हूँ। प्लीज़ उसको अच्छे से फॉलो करिए, जो जो बताया उसको अच्छे से करिए। उसके बाद पी वाई क्यू लगा लीजिए और प्लस 500 मोस्ट एक्सपेक्टेड हम एम सी क्यू दे देंगे, उसको लगा लीजिए। आपकी तैयारी geography की इतनी हो जाएगी कि आप आराम से 15 क्वेश्चन तक आराम से हिट कर सकते हैं geography में। तो ये है study for civil services का इनिशिएटिव जो कि uppcs latest news के द्वारा चलाया जाता है। मैं आशीष तिवारी आपका स्वागत करता हूँ। हमारे ऐसे कंप्लीट नोट्स लेके आप अपनी रिवीजन को बहुत ही शानदार तरीके से कर सकते हैं। एकदम शॉर्ट नोट्स होते हैं, देखिए हर चीज़ आपको मिलेगी डायग्रामेटिक फॉर्म में। ऐसे नोट्स मार्केट में कहीं नहीं मिलेंगे, पूरी बुक मिलती है, फिर उसके शॉर्ट नोट्स बनाओ, इतना समय बर्बाद करने का टाइम नहीं बचा है। तो अपनी तैयारी को स्मार्ट तरीके से करिए। चलिए आइए शुरू करते हैं। एरिया जो है ऑस्ट्रेलिया का 7.68 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर है, जो कि आपको याद ये रखना है कि ऑस्ट्रेलिया छठी लार्जेस्ट कंट्री है दुनिया की, छठी सबसे लार्जेस्ट कंट्री है, ठीक है। और दुनिया में कितना वर्ल्ड लैंड मास है, 149.45 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। कॉस्ट लाइन आपको जो याद रखनी है, एक ये कॉस्ट लाइन याद रखनी है, सबसे लंबी है 59,681 किलोमीटर की, और छठा देश मतलब छठा लार्जेस्ट कंट्री है, ये चीज़ याद रखनी है। लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट इतना ज़्यादा नहीं याद रखना, बस एक बार देख लो, ये लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है, ठीक है। नेबरिंग कंट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, मैं आपके थ्रू दिखाऊंगा अभी आपको मैं। नेबरिंग कंट्रीज़ इसकी कौन कौन सी, इंडोनेशिया है, ईस्ट तिमोर है, पपुआ न्यू गिनिया है, है ना, जो कि नॉर्थ में है, सोलोमन आइलैंड है, फिर आपका वनुआतु है, क्या है Vanuatu, French dependency New Caledonia east में है, और न्यूजीलैंड साउथ ईस्ट में आता है। ये सब देख सकते हो, फिलीपींस, मलेशिया, ये इंडोनेशिया, ईस्ट तिमोर लेस्टे, Papua New Guinea, Solomon Island, ठीक है। और यहाँ पे आ जाता है आपका न्यूजीलैंड, नीचे साइड पे ये न्यूजीलैंड है ना, तो ये देखा होगा आपने। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें आई है इसकी, ये देखते हैं इसके मैप में आपको दिख रहा होगा। एक ऑस्ट्रेलिया में ये छः जो देश हैं ऑस्ट्रेलिया के खुद के, मतलब स्टेट है, माफ़ कीजिएगा, ऑस्ट्रेलिया के, एक तो वेस्टर्न टेरिटरी है, नदर्न टेरिटरी है, साउथ ऑस्ट्रेलिया है, क्वींसलैंड है, न्यू साउथ वेल्स है, ठीक है, और आपका ये विक्टोरिया है, और आपका तस्मानिया है, ठीक है। ये आपके सात ऑस्ट्रेलिया के स्टेट्स हैं एक तरह से, ठीक है। अब एक चीज़ ये याद रखिए, ऑस्ट्रेलिया देश भी है और ऑस्ट्रेलिया एक कॉन्टिनेंट भी है खुद का। अब इसकी राजधानी बहुत मैचिंग में देता है दोस्तों, ये ज़रूर याद रखना है आपको। तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है पर्थ। क्या है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की राजधानी? पर्थ है, Western Australia Perth. North Territory, Northern Territory, इसकी राजधानी है डार्विन। क्या है इसकी राजधानी? डार्विन है इसकी राजधानी। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे छोटा सा डार्विन लिखा हुआ है, डार्विन। क्वींसलैंड की राजधानी है ब्रिस्बेन। क्या है? ब्रिस्बेन है इसकी राजधानी, ब्रिस्बेन। याद रखना भाई, बहुत पूछता है ये ज़रूर, आपका एक क्वेश्चन फिक्स है इसमें। फिर न्यू साउथ वेल्स की राजधानी है सिडनी। न्यू साउथ वेल्स की राजधानी सिडनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो कैनबेरा है, कैनबेरा पूरी ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है वो न्यू साउथ वेल्स में ही है, ठीक है। पॉइंट टू बी नोटेड क्या कि जो कैनबेरा है सर आपने कहा है कि वो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है और वो न्यू साउथ वेल्स में है, और न्यू साउथ वेल्स की राजधानी सिडनी है। विक्टोरिया की राजधानी मेलबर्न है। क्या विक्टोरिया की राजधानी? मेलबर्न। और वहीं जो आपका साउथ ऑस्ट्रेलिया है एडिलेड है, इसकी राजधानी क्या है? एडिलेड। एडिलेड क्या राजधानी? एडिलेड। तस्मानिया की होबार्ट है। क्या है? होबार्ट। तस्मानिया की राजधानी होबार्ट है। एक बार फिर से देख लेते हैं, पूछता है ये वेस्ट में है तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया हो गया, यानी पर्थ इसकी राजधानी होगी। नॉर्थ में है तो नदर्न टेरिटरी हो गया, डार्विन इसकी राजधानी है। साउथ में है तो साउथ ऑस्ट्रेलिया हो गया, एडिलेड इसकी राजधानी है, एडिलेड। न्यू साउथ वेल्स ये इसकी राजधानी सिडनी है, जो कि कॉस्ट पे ही है। सब आपको दिख रहा होगा, सारी राजधानियाँ देखिए कॉस्ट पे ही हैं, ये चीज़ आप देख कर रहो। आपसे ये भी सवाल पूछ सकता है, कैनबेरा जो है बस वो कॉस्ट पे नहीं है, जो कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। है कहाँ? न्यू साउथ वेल्स में। पॉइंट ऐसे ही सवाल बनते हैं दोस्तों, इनमें से पूछ लेगा, राजधानी दे दी Brisbane, Adelaide, Darwin, Perth, Canberra, पूछ लेगा कौन सी तट पे नहीं स्थित है, तो कैनबेरा देखो आपको तट पे नहीं दिखेगा, है ना, बाकी सब ये कॉस्ट पे ही है। मेलबर्न कॉस्ट पे है विक्टोरिया की राजधानी, होबार्ट कॉस्ट पे है तस्मानिया इसकी राजधानी। अब यूपीएससी लेवल का सवाल कि सारी राजधानियाँ कॉस्ट पे ही क्यों है, तो देखिए कॉस्ट जो है ये इनकी सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड यही है कॉस्ट, है ना, क्योंकि यहाँ पे क्लाइमेट बहुत अच्छा है, व्यापार की सुविधाएँ अच्छी हैं ना, कनेक्टिविटी अच्छी मिलती है, तो जो जलवायु है वो काफ़ी अच्छी, तो इसकी वजह से सब आपको मोस्टली पॉपुलेटेड एरिया यहीं पे मिलेगा कॉस्ट में, ठीक है। अब मैंने इसको हटा दिया, अब आप इसको देखिए न्यू साउथ वेल्स राजधानी आपको सब दिखाई मैप में ना, तो इसको एक बार अच्छे से याद कर लीजिएगा, एक बार भूल रहे हो तो फिर देख सकते हो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया। अब मैं आप पे दे रहा हूँ, यहाँ पे इसकी राजधानी बताओ, नदर्न टेरिटरी की बताओ, साउथ ऑस्ट्रेलिया की बताओ, क्वींसलैंड की बताओ, और न्यू साउथ वेल्स और एक यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की है वो बताओ, विक्टोरिया की बताओ और तस्मानिया की बताओ। वीडियो पॉज करो, सिर्फ देखने से काम नहीं होगा, कुछ करना है अच्छे से डिसिप्लिन बना के पढ़ना पड़ेगा। लाइफ में एक डेढ़ घंटा तो अच्छे से पढ़ो कम से कम। तो फटाक से इसकी वीडियो पॉज करो, फटाक से इसका आंसर दो। अब घटते हुए क्रम में यानी डिक्रीजिंग ऑर्डर में पॉपुलेशन जो है वो देखते हैं, तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन आपको दिखेगी यहाँ पे सिडनी में, ये सिडनी दिख रहा है आपको, लार्जेस्ट पॉपुलेशन सिडनी में ही है, है ना, ऑस्ट्रेलिया की। उसके बाद मेलबर्न में देखने को मिलेगी, मेलबर्न में। उसके बाद जो है ब्रिस्बेन में देखने को मिलती है, कहाँ पे देखने को मिलती है? ब्रिस्बेन में, ठीक है।
और उसके बाद एडिलेड आ जाता है, एडिलेड, उसके बाद कैनबेरा, कैनबेरा जो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, फिर होबार्ट आ जाएगा जो आपका होबार्ट है, और उसके बाद डार्विन। देखो एक चीज़ समझ लो, इधर जो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, इधर बहुत डेजर्ट है ना, इधर कम ही पॉपुलेशन मिलेगी, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। क्लाइमेट सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है एक सिडनी का, तो यहाँ पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा मिलती है। मेलबर्न का यहाँ पॉपुलेशन अच्छी मिलती है, ब्रिस्बेन में पॉपुलेशन अच्छी मिलती है, इधर वाले छोर पे जो है पॉपुलेशन ज़्यादा अच्छी है, है ना। फिर एडिलेड हो गया, फिर कैनबेरा हो गया, फिर होबार्ट हो गया, फिर जाके डार्विन, है ना। तो ये पॉपुलेशन जो है इस एरिया में ज़्यादा रहती है पॉपुलेशन, ठीक है। और कभी-कभी आपसे ये भी दे देता है कि भैया उत्तर से दक्षिण में या पूरब से पश्चिम में या पश्चिम से पूरब में, मतलब north to south, east to west या वेस्ट टू ईस्ट दे देगा आप <coughs> सेट करने के लिए कि ये दे देगा, पर्थ दे दिया, ठीक है, पर्थ दे देगा, ऐसे डार्विन दे देगा, ब्रिस्बेन दे दिया, कैनबेरा, सिडनी, होबार्ट, कहेगा इसको उत्तर से दक्षिण में लगा दो या पूरब से पश्चिम में लगा दो। तो इसको फिर से मैं कह रहा हूँ अच्छे से मैप में प्रैक्टिस होनी चाहिए कि इधर पर्थ होता है भैया, पर्थ वेस्ट में है, ये डार्विन है, ये एडिलेड है, इधर ब्रिस्बेन है, इधर सिडनी है, इधर मेलबर्न है और ये कैनबेरा है ना। तो ये पूरा आपको मैप में याद होना चाहिए दोस्तों, ठीक है, कि चाहे उत्तर से दक्षिण में पूछ ले, चाहे पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूरब, सब आप आराम से बता लोगे अगर एक बार मैप अच्छे से देख लोगे। अब इसका जो मेजर आइलैंड है ये तस्मानिया आइलैंड है, also known as Apple Isle, मतलब एप्पल आइलैंड के नाम से भी जाना जाता है। कौन सा आइलैंड? एप्पल आइलैंड के नाम से जानते हैं किसको? अब आपसे ऐसे पूछ सकता है एग्जाम में कि एप्पल आइलैंड के नाम से किसको जानते हैं, तो आप बताओगे तस्मानिया को। किसको जानते हैं? तस्मानिया को। It is a major horticulture region of Australia, मतलब हॉर्टिकल्चर मतलब होता है बागवानी क्षेत्र है ना, तो ऑस्ट्रेलिया का एक प्रमुख बागवानी क्षेत्र है ये। कौन? तस्मानिया, ठीक है। सेब की खेती बहुत अच्छी होती है यहाँ पे। और यहाँ पे आपको ये बास स्ट्रेट दिख रहा होगा, ये देखिए बास स्ट्रेट जो तस्मानिया को विक्टोरिया से अलग करता है, ये विक्टोरिया है, इस चीज़ की राजधानी मेलबर्न है। उसके बाद दोस्तों आपको एक लेक का नाम याद रखना है, लेक आयरी याद रखना है, जो कि बहुत ही वास्ट एरिया में फैली हुई है, लार्जेस्ट लेक है ऑस्ट्रेलिया की, लेक आयरी याद रहेगा। लेक आयरी डायरेक्ट सवाल पूछेगा ऑस्ट्रेलिया की लार्जेस्ट लेक या लेक आयरी कहाँ पे है, तो ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट है माइनस पंद्रह मीटर बिलो सी लेवल है, बहुत ही ज़्यादा लोवेस्ट पॉइंट पे है ये। इसका जो लोवेस्ट, इसका जो लोवेस्ट पॉइंट है माइनस पंद्रह मीटर बिलो सी लेवल। आप बस ये याद रख लोगे तो भी काम चल जाएगा, लेक आयरी। अब सबसे ऊंचे पर्वत कौन से हैं भैया? सबसे ऊंचे पर्वत ऑस्ट्रेलिया के माउसन पीक, ठीक है। कौन सी माउसन पीक जो है ये सबसे बड़ा माउंटेन है कहाँ का? ऑस्ट्रेलिया का। तो फिर से पूछेगा आपसे ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा माउंटेन कौन सा है? माउसन पीक। कहाँ पर है ये? ये हर्ड आइलैंड है, एक हर्ड आइलैंड उसके पास है, ठीक है। और हर्ड आइलैंड कहाँ है? और नियर अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया की टेरिटरी है अंटार्कटिका के पास, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की टेरिटरी अंटार्कटिका के पास, मतलब इधर कहीं पड़ेगा ये, ठीक है, जो कि ऑस्ट्रेलिया की टेरिटरी है, याद रखिएगा। फिर दूसरा जो माउंट है वो है माउंट कोसाजीकू। कौन है? ये है माउंट कोसी कुस्कू, माउंट कोसी कुस्कू, ये दूसरा माउंटेन है जो कि ऑस्ट्रेलिया ही में है, माउंट कोसी कुस्कू, ठीक है, याद रहेगा। लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? मरे रिवर है भैया, ऑस्ट्रेलिया की लॉन्गेस्ट रिवर मरे रिवर है, याद रखिएगा। मरे रिवर 2500 किलोमीटर की लंबाई है, याद रखिएगा। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेक आयरे, मौसन पीक, कोसिजुस्को और मरे रिवर।
अब यहाँ का भैया वेजिटेशन कैसा है, तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है नॉर्थ ईस्ट में। नॉर्थ ईस्ट में कैसा है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मतलब उष्णकटिबंधीय वर्षावन बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय वर्षावन। टेम्परेट फॉरेस्ट है ईस्टर्न हाईलैंड में। ईस्टर्न मतलब ऑस्ट्रेलिया के जो इस तरफ है वहाँ पे कैसा है, टेम्परेट क्लाइमेट है। टेम्परेट का मतलब हिंदी में दोस्तों क्या होता है, टेम्परेट का मतलब होता है पूर्वी उच्च भूमि में समशीतोष्ण वन, मतलब जो हाईलैंड है ना, हाईलैंड मतलब उच्च भूमि, टेम्परेट मतलब समशीतोष्ण, ठीक है। और snow capped mountains of the Australian Alps and Tasmania and large interior desert, मतलब ये सब यहाँ पे जो तस्मानिया है ना, इस जगह पे, यहाँ पे आपको बर्फ़ वर्फ मिलेगी, तभी तो ठंडी जगह सेब की खेती होती है ना, और इधर सब डेजर्ट्स हैं, वो अभी देख लेंगे, ठीक है। आपको याद रखना है भैया फौना यहाँ क्या क्या मिलता है, मतलब कौन से पशु मिलते हैं, पक्षी मतलब पशु कौन से, उल्लेखनीय जीव। Only egg laying mammals on earth, मतलब इसका मतलब है पृथ्वी पर अंडे देने वाले एकमात्र स्तनधारी, पृथ्वी पर अंडे देने वाले एकमात्र स्तनधारी कौन कौन, प्लेटिपस और इकिडना। नाम याद रखिएगा, हिंदी में भी इसको यही बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्लेटिपस और इकिडना, पृथ्वी पर अंडे देने वाले स्तनधारी हैं ये। और जो आपका मार्सुपिलास है, जो कि कंगारू होता है, कंगारू नेशनल एनिमल है ऑस्ट्रेलिया का, नेशनल एनिमल है किसका, ऑस्ट्रेलिया का। और तस्मानियन डेविल भी यहीं पाया जाता है। ये कुछ फल मतलब जीव हैं जो पाए जाते हैं। क्या आपको याद रखना है, कंगारू नेशनल एनिमल है ऑस्ट्रेलिया का। अंडे देने वाले जो अर्थ पे हैं वो है क्या, प्लेटिपस और इकीडना, प्लेटिपस और इकीडना, अंडे देने वाले स्तनधारी। और ये आपको यहाँ दिख रही है, देखिए ग्रेट बैरियर रीफ है ना, ग्रेट बैरियर रीफ जो है ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण कारण है क्योंकि यूनेस्को ने इसको रिकॉग्नाइज कर रखा है, आप यहाँ देख सकते हो। Coral sea contain numerous island of reefs as well as world largest reef system Great Barrier Reef, which was declare world heritage site by UNESCO in 1981। Hindi में इसको क्या कहेंगे, हिंदी में भी इसको यही बोल देंगे कि भैया कोरल सागर बोल दो, भैया कोरल सी की जगह कोरल सागर बोल दो, है ना। तो कई टर्म geography में एक ही होते हैं, उसके लिए परेशान हो, जो हिंदी होगा वो हिंदी में बता दूंगा। कोरल सागर में कई द्वीप और रीफ अवस्थित हैं, साथ ही विश्व की सबसे बड़ी रीफ प्रणाली कौन सी है, ग्रेट बैरियर रीफ। यूनेस्को ने इसे कब रिकॉग्नाइज करा वर्ल्ड हेरिटेज साइट, 1981 में करा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। अब है एक माउंटेन रेंज जो कि ऑस्ट्रेलिया में आपको पढ़नी है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। इसको हिंदी में भी क्या बोलते हैं, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। अभी मैप में दिखाता हूँ। तो एक माउंटेन की श्रृंखला है जो कि 3000 किलोमीटर लंबी है, नॉर्थ क्वींसलैंड से नदर्न विक्टोरिया तक फैली है। ये आप देख सकते हो, ये नॉर्थ क्वींसलैंड से लेके ये पूरा विक्टोरिया तक आती है, ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। और यहीं पे ऑस्ट्रेलियन अल्प्स भी है। क्या है, ऑस्ट्रेलियन अल्प्स, 3000 किलोमीटर लंबा है ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, याद रखना भैया। और इसका सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है, माउंट कोसाजिस्कू। तो बताया था ना माउंट कोसाजिस्कू, ये सबसे ऊंचा पर्वत है। बस दो चीज़ याद रखो, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ से कहाँ तक आती है भैया, ये याद रख लो, ठीक है। और दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत माउंट कोसाजिस्कू, 3000 किलोमीटर लंबा है ये। और जैसे जैसे नीचे बढ़ोगे ना विक्टोरिया की तरफ, इसकी हाइट बढ़ती जाती है, इसीलिए सबसे बड़ा माउंटेन इसको यहीं पे मिलेगा, माउंट कोसाजिस्कू, ठीक है। तो आपको याद रहेगा ना ये सब चीज़ें, इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। तो आज के लेक्चर में इतना ही। हम नेक्स्ट लेक्चर हमारा डेजर्ट, रिवर्स ये सब देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जो बता रहा हूँ बस इसको इतना इतना पढ़ते जाओ आराम से। अभी जब मैं आपको पी वाई क्यू करवाऊँगा ना और टॉप मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो एग्जाम में आ सकते हैं, आप सब कर लोगे, है ना। तो बस इसको थोड़ा थोड़ा पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, है ना।
एक है सादे सब सने। अच्छे से इस चैनल को फॉलो करो, study for civil services को फॉलो करो। Study for civil services के पेड क्विज तो कम से कम ले ही लो, उसको लगा लो। डेली आपके साठ क्वेश्चन की प्रैक्टिस होगी हिंदी की, पचास क्वेश्चन की प्रैक्टिस होगी जीएस की, आर ओ आर ओ के लिए। यूपी पी सी एस के लोगे तो सौ क्वेश्चन जीएस की डेली प्रैक्टिस हम करा देंगे। इतनी प्रैक्टिस हो जाएगी आराम से पॉलिटी, हिस्ट्री, geography सब रिवाइज हो जाएगा दोस्तों। तो प्लीज़ एक बार इसको अच्छे से करिए। मिलते हैं कल अपने नेक्स्ट लेक्चर।